दोस्तों, जब भी आप कोई मेडिकल पॉलिसी खरीदते हैं तो सबसे पहले क्या होता है प्रोसेस में कि कोई आपके पास कोई एडवाइज़र या कंसल्टेंट या बीमा एजेंट आपके पास आते हैं और आपको पॉलिसी के बारे में बताते हैं और आपके फैमिली के या आपके अकॉर्डिंगली वो एक प्लान बनाते हैं और एक क्लेम के हिसाब से आपको एक पॉलिसी का प्रीमियम बताते हैं और आप वो पॉलिसी ले लेते हैं और प्रीमियम भर देते हैं और पॉलिसी चालू हो जाती है। लेकिन आप उस पॉलिसी के मोटे मोटे बेनिफिट्स को तो जान जाते हैं, लेकिन बाद की जो चीज़ें हैं वो आप नहीं जान पाते। लेकिन कोई भी पॉलिसी लेने से पहले 2 या 3 फैक्टर ऐसे होते हैं जिन्हें आपको जानना चाहिए जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा क्योंकि इसमें आपको जो मैं बताने वाला हूं वो कोई भी बीमा पॉलिसी खरीदने से पहले आपको ज़रूर चेक करना है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे इंडिया में किस कैटेगरीज में पॉलिसीज़ होती हैं। तो हमारे इंडिया में जो health insurance है वो 4 कैटेगरीज में भी डिवाइड है। पहला कैटेगरी है family floater health insurance plan. Family floater health insurance plan का मतलब ये है कि एक ही फैमिली को पूरा एक सम एश्योर्ड दे दिया जाता है जिसमें वो अपना क्लेम कर सकते हैं। सपोज कीजिए कि 5 लाख के क्लेम की पॉलिसी है तो और पॉलिसी में 4 लोग हैं तो चारों लोग मिलके भी 5 लाख का इंश्योरेंस कवर कर ले सकते हैं, या एक पर्सन भी, कोई भी एक पर्सन भी केवल पूरे 5 लाख का कवर क्लेम ले सकता है, या 2 लोग भी 2.5-2.5 लाख का क्लेम ले सकते हैं। उसे फैमिली फ्लोटर health insurance कहते हैं। फैमिली फ्लोटर का मतलब यही है कि वो उसे कोई भी यूज़ कर सकता है। दूसरा है इंडिविजुअल्स के लिए मेडिकल इंश्योरेंस बने हुए हैं। तीसरा है अगर कोई भी आप क्लेम ले लेते हैं अपनी पॉलिसी में और आपका पूरा सम एश्योर्ड खत्म हो जाता है तो उस केस में आप कैसे करेंगे और आपका टाइम बचा हुआ है तो उसी ड्यूरेशन में आपको नई पॉलिसी नहीं मिलेगी। पॉलिसी में पैसे डालने से आपको उतना क्लेम के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। दूसरा, आपका क्लेम बढ़ जाएगा। तीसरा, फोर्थ है कि health insurance सेक्टर में सीनियर सिटीजन्स के लिए भी पॉलिसी आ गई है, आप अपने मम्मी पापा के लिए भी पॉलिसीज ले सकते हैं। दोस्तों, ये हैं 5 कारण जिनके देख के आपको कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी लेनी चाहिए। Claim settlement ratio, incurred claim ratio, network hospital, waiting period of pre illness और कॉस्ट ऑफ प्रीमियम। ये मैं आपको एक एक करके पूरे स्लाइड्स में मैं आपको इंडिविजुअली बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है और आपको कोई भी बीमा पॉलिसी लेने से पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले मैं क्लेम सेटलमेंट रेशो की बात करता हूं। तो क्लेम सेटलमेंट रेशो का मतलब यह है कि कोई बीमा कंपनी के पास कितने क्लेम आते हैं जिसमें वो कितने परसेंट लोगों का क्लेम अप्रूव करती है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी के पास में राइट है कि वो आपका क्लेम अप्रूव भी कर सकते हैं और आपके क्लेम को डिनाई भी कर सकते हैं या फॉरफिट कर सकते हैं। इसीलिए किसी भी कंपनी में इंश्योरेंस पहले लेने से पहले क्लेम सेटलमेंट रेशो के बारे में जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा है इनकर्ड क्लेम रेशो। ये रेशो वहां पर काम आता है जहां पर प्री एग्जिस्टिंग इलनेस की बात होती है। बहुत सी कंपनियां होती हैं जो प्री एग्जिस्टिंग इलनेस को कवर करती हैं और बहुत सी कंपनियां होती हैं जो प्री एग्जिस्टिंग इलनेस को कवर नहीं करती हैं। तो वहां पर भी आपको ये चीज़ देखनी है कि उसका आईसीआर रेशो कितना है।
कोई भी बीमा पॉलिसी लेने से पहले तीसरा पॉइंट है कि आपको उनके नेटवर्क हॉस्पिटल के बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए कि उनका हॉस्पिटल आपके एरिया में है या नहीं, जहां पर आप उनसे सर्विस ले सकते हैं। चौथा है waiting period for pre existing illness. बहुत सी कंपनियां 2 साल या 4 साल का प्री एग्जिस्टिंग इलनेस का वेटिंग पीरियड रखती हैं। इसकी आपको सबसे ज़्यादा जानकारी होनी चाहिए कि वो आपकी इलनेस को कवर कर रही हैं 2, 4 या 6 साल बाद या नहीं कर पा रही हैं, तो फिर आपके लिए ये पॉलिसी बेकार हो जाएगी। और अगर आपकी उस पॉलिसी पर आपका वो उस इलनेस से रिलेटेड कोई क्लेम आया तो कंपनी फॉरफिट कर देगी और आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। दोस्तों जो फिफ्थ फैक्टर है वो है कॉस्ट ऑफ प्रीमियम। वैसे कॉस्ट ऑफ प्रीमियम बहुत सी बीमा पॉलिसीज में कम या ज़्यादा हो सकता है और ये बहुत सारी कंडीशंस के ऊपर भी डिपेंड करता है। जैसे अगर एक मान के चलिए कि आपके रूम, अगर आपका नॉन एसी रूम है या एसी रूम है या फिर नॉर्मल जनरल वार्ड है, तो उसके हिसाब से भी बीमा पॉलिसी में प्रीमियम कम या ज़्यादा हो सकता है। दूसरी बात, कभी भी जो पॉलिसीज़ हैं वो हॉस्पिटलाइजेशन से पहले प्री हॉस्पिटलाइजेशन की जो दवाइयाँ चलती हैं, जो कंसल्टेशन होती हैं, जो रिपोर्ट्स होती हैं, उनको भी क्लेम करती हैं। और आफ्टर पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन मतलब हॉस्पिटल से घर पर आने के बाद में जो भी मेडिकल या प्रिस्क्रिप्शन चलता है उसको भी क्लेम करती है। तो इस चीज़ पे भी कॉस्ट ऑफ प्रीमियम डिपेंड करता है। और ये कोई भी बीमा पॉलिसी लेने से पहले इसके ऊपर आपको बहुत ज़्यादा से ध्यान से आपको सारी चीज़ें पढ़नी है कि प्री हॉस्पिटलाइजेशन और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन के बाद में क्या उनकी टर्म और कंडीशंस हैं। इंडिया में जो 5 बेस्ट health insurance कंपनीज हैं आज के टाइम में वो है रेलिगेयर health insurance, दूसरा है टाटा AIG, Max Bupa, ICICI Lombard और स्टार health insurance. फ्रेंड्स, मैंने एक टेबल बनाई जो Religare health insurance, Tata AIG, Max Bupa, ICICI Lombard और स्टार health insurance कंपनी में जो CSR और ICR और नेटवर्क हॉस्पिटल हैं उनका आप सामने देख रहे हैं स्क्रीन पर। जब मैंने इन कंपनी के क्लेम सेटलमेंट रेशो और इनकर्ड क्लेम रेशो की जो नेटवर्क हॉस्पिटल है उनका डिटेल निकाला तो आपके सामने इन कंपनीज का डिटेल्स ये आपके सामने है, जिसमें कि रेलिगेयर का 93% है, टाटा एजी ने कोई रेटिंग नहीं रेटिंग दी है केवल, और मैक्स बुपा ने 91% है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड का 98% है और स्टार health insurance का भी 98% है। वहीं ICR की बात करें तो स्टार health insurance का जो ICR ज़्यादा है और उससे बहुत ज़्यादा है ICICI Lombard का। तो दोस्तों, आप कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले आप ये CSR और ICR को और नेटवर्क हॉस्पिटल को एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। और इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले उनके जो टर्म और कंडीशंस हैं, pre existing hospitalisation, post hospitalisation और हॉस्पिटलाइजेशन के दौरान जो उनको फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड कराएंगे उसके बारे में पूरा डिटेल्स एक बार जानने के बाद ही कोई भी पॉलिसी परचेज कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों आपने सारी डिटेल तो देख ही ली होंगी, लेकिन मैं फिर भी आपसे कहूंगा कि कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी लेने से पहले आप अपने एंड पे भी एक बार सारी बातें चेक कर लीजिएगा, सारी शर्तों को देख लीजिएगा और उसके बाद ही आप कोई भी पॉलिसी खरीदिएगा। देखा कि किस तरह से आपको बीमा पॉलिसी आगे से लेनी है और किस तरह से आपको प्रीमियम कैलकुलेट करना है। और दूसरी बात, यदि आपको कोई भी एडवाइस चाहिए तो एक नीचे कॉन्टैक्ट नंबर है, आप उस पर कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप कोई भी एडवाइस फ्री में ले सकते हैं, उसका आपसे कोई चार्जेस नहीं होगा। दूसरी बात, आपको अगर पॉलिसी खरीदनी है तो नीचे लिंक दिया हुआ है, आप वहां से डायरेक्ट प्रोसेस करके आप पॉलिसी वहां से परचेज कर सकते हैं। और ये जो मेरा वीडियो है ये केवल एक एजुकेशनल पर्पज से है, आपको अवेयर करना, एजुकेट करना। तो मिलता हूं आपसे ऐसे ही नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों have a nice day, bye bye, see you.